नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel exam Guru में। दोस्तों मैं लेके आया हूं आज आपके लिए भारतीय इतिहास के 100 महत्वपूर्ण प्रश्न जो आपकी आने वाली परीक्षा में railway, NTPC, group D, SSC सभी परीक्षा में पूछे जाएंगे। जैसा कि आप सभी जानते होंगे कि रेलवे की परीक्षा में इतिहास के लगभग 6 से 7 प्रश्न पूछे जाते हैं, इसलिए आप अगर नोट्स बनाने के इच्छुक है तो आप कॉपी पेन ले लीजिए और मेरे साथ नोट्स बनाते जाइए। आज के इस वीडियो का टारगेट हमने रखा है 90 प्रश्न, मतलब अगर आपके 100 में से 90 सही है तो आपकी मान लीजिए तैयारी अच्छी चल रही है, यदि नहीं है तो आपको और भी तैयारी करने की ज़रूरत है। भारतीय इतिहास के 10 वीडियो आएंगे और इस प्रश्न इनमें से प्रश्न कहीं से बाहर से नहीं आएगा, वीडियो में जो प्रश्न है उनमें से ही आना है, ये आप मान के चलिए, पक्का विश्वास कर लीजिए हम पे। और अगर आपके नंबर कम आते हैं तो आपको तैयारी करने की ज़रूरत है, ये तो आप जानते होंगे, समझ जाएंगे क्वेश्चन देखकर। आप भी मेरे साथ कमेंट बॉक्स में उत्तर देते चलिए वीडियो के साथ में, अंत में अपना स्कोर ज़रूर बताएं कि कितने मार्क्स आए हैं आपको। चलिए तो दोस्तों आज का वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है हमारा ये आपके सामने, भारत में सिक्कों मुद्राओं का प्रचलन कब हुआ? बताएंगे दोस्तों इसका आंसर कमेंट बॉक्स में आपको आंसर देना है इसका कब हुआ दोस्तों। तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर अपना सी, 600 ईसा पूर्व में हो गया था इसका आंसर। चलिए दोस्तों इसका अगला क्वेश्चन देखते हैं अपन, क्वेश्चन नंबर 2, महावीर की मृत्यु के बाद जैन संघ का अगला अध्यक्ष कौन हुआ? महावीर की मृत्यु के बाद जैन संघ का अध्यक्ष कौन हुआ अगला? तो इसका आंसर देंगे दोस्तों, इसका आंसर है ऑप्शन नंबर सी, सुधर्मन अगला अध्यक्ष हुआ दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं अपन, क्वेश्चन नंबर 3, वैदिक ग्रंथों के प्रसिद्ध भाष्यकार सायण निम्न में से किस एक काल में सक्रिय थे? बताएंगे दोस्तों कौन से काल में सक्रिय थे ये लोग। चलिए इसका आंसर देंगे दोस्तों सभी, इसका आंसर है ऑप्शन नंबर डी, विजयनगर राज्यकाल। क्या है इसका आंसर? विजयनगर राज्यकाल, ऑप्शन नंबर डी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 4, मौर्य समाज के में प्रचलित मुद्रा का नाम क्या था दोस्तों? बताएंगे इसका आंसर सभी कमेंट बॉक्स में आंसर देते चले मेरे साथ। वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर ले दोस्तों। चलिए इसका आंसर है ऑप्शन नंबर ए, पण। मौर्य समाज में प्रचलित मुद्रा क्या थी? पण थी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 5, किस काल में अछूत की अवधारणा स्पष्ट रूप से उदित हुई? चलिए दोस्तों इसका आंसर देंगे सभी, अछूत की अवधारणा कौन से काल में हुई थी उदित? इसका आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, धर्मशास्त्र के काल में हुई थी दोस्तों, अछूत की अवधारणा स्पष्ट उदित हुई थी। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 6, ब्रह्म समाज किस सिद्धांत पर आधारित है दोस्तों? बताएंगे इसका आंसर कौन से सिद्धांत पर आधारित है दोस्तों? इसका आंसर है ऑप्शन नंबर ए, एकेश्वरवाद पर। कौन से सिद्धांत पर? एकेश्वरवाद पर है दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 7, पल्लवों के एकाश्मी रथ मिलने का स्थान है। एकाश्मी रथ कौन सा स्थान पर मिला था दोस्तों इनको? चलिए इसका आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी महाबलीपुरम स्थान का नाम है दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर एट, ऋग्वेद में सूक्त है, ऋग्वेद में सूक्त है, कितने सूक्त है दोस्तों बताएंगे? तो चलिए दोस्तों इसका आंसर है ऑप्शन नंबर सी एक हजार अट्ठाईस सूक्त है दोस्तों रिक्त सूक्त में, रिक्त ऋग। चलिए दोस्तों तो ये हो गया था अपना ऋग्वेद में सूक्त है कितने हैं, एक हजार अट्ठाईस सूक्त है दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर नाइन, असम का चैतन्य किसे कहा जाता है? <clears throat> असम का चैतन्य किसे कहा जाता है दोस्तों? आंसर देंगे इसका सभी कमेंट बॉक्स में। तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर ए शंकर देव को कहा जाता है असम का चैतन्य। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर दस, हेमादित्य कदायिनी आंदोलन अठारह सौ नवासी से नब्बे किसने आरंभ किया था दोस्तों बताएंगे? किसने आरंभ किया था दोस्तों ये? ऑप्शन नंबर कौन सा सही है इसका? Option number A Mirza Ghulam Ahmad ने आरंभ किया था दोस्तों ये। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर ग्यारह, वह सोते वह सोत जिसमें पाटलिपुत्र के प्रशासन का वर्णन उपलब्ध है वह है, बताएंगे दोस्तों कौन सा है इसका आंसर सही? इसका आंसर है ऑप्शन नंबर सी इंडिका है दोस्तों। कौन है? इंडिका। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, किस व्यक्ति को द्वितीय अशोक कहा जाता है? दूसरा अशोक किसको कहा जाता है दोस्तों? चलिए आंसर देंगे इसका। इसका आंसर है ऑप्शन नंबर डी हर्षवर्धन को दूसरा अशोक कहा जाता है, द्वितीय अशोक। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन है अपना क्वेश्चन नंबर तेरह, अकबर ने दीन ए इलाही वर्ष में प्रारंभ किया था। कौन से वर्ष में प्रारंभ किया था दोस्तों ये दीन ए इलाही? चलिए इसका आंसर देंगे कमेंट बॉक्स में सभी। तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर डी पंद्रह सौ बयासी। चलिए अब दोस्तों अगला क्वेश्चन है पंद्रह सौ बयासी वर्ष है ये। चलिए अगला क्वेश्चन है अपना क्वेश्चन नंबर चौदह, अशोक के शिलालेखों को पढ़ने वाला प्रथम अंग्रेज कौन था? जो अशोक के समय के शिलालेख था वो उनको पढ़ने वाला पहला अंग्रेज कौन था दोस्तों? तो इसका आंसर है अपना ऑप्शन नंबर कौन सा? D James Prinsep. James Prinsep था जो दोस्तों जिसने अंग्रेज अशोक के समय के अभी शिलालेखों को पढ़ा था। चलिए अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पंद्रह, मालती माधव के लेखक थे। मालती माधव के लेखक कौन थे दोस्तों? आंसर देंगे सभी इसका कमेंट बॉक्स में। इसका आंसर है ऑप्शन नंबर बी भवभूति है दोस्तों मालती माधव के लेखक। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर सोलह, निम्न में से किस राज्य में गणतंत्रात्मक शासन व्यवस्था नहीं है? किस राज्य में गणतंत्रात्मक शासन व्यवस्था नहीं है दोस्तों बताएंगे? इसका आंसर है ऑप्शन नंबर डी मगध राज्य में गणतंत्रात्मक शासन व्यवस्था नहीं थी दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन है दोस्तों क्वेश्चन नंबर सत्रह, आधुनिक भारत का प्रथम राष्ट्रवादी कवि किसे माना जाता है? आधुनिक भारत का प्रथम राष्ट्रवादी कवि किसे माना जाता है दोस्तों? तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर ए डेरोजियो को माना जाता है दोस्तों। किसको? डेरोजियो को। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर अठारह, असहयोग आंदोलन शुरू करने के समय भारत के वायसराय कौन थे? कौन थे दोस्तों बताएंगे इसका आंसर? असहयोग आंदोलन के समय भारत के वायसराय बताएंगे अंग्रेज का नाम इनमें से। इसका आंसर है option number D Lord Chelmsford थे असहयोग आंदोलन के समय। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं क्वेश्चन नंबर उन्नीस, भारत में पोलो खेल का प्रचलन किया किसने किया था दोस्तों बताएंगे?
इसका आंसर है ऑप्शन नंबर सी, तुर्कों ने पोलो खेल का प्रचलन किया था दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर बीस, धर्मशास्त्रों में भू राजस्व की दर क्या है? धर्मशास्त्रों में भू राजस्व की दर क्या है दोस्तों, बताएंगे इसका आंसर। तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर सी, धर्मशास्त्रों में भू राजस्व की दर क्या थी? क्या थी दोस्तों? बयालीस हजार पाँच सौ बाईस। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर इक्कीस, सिख किस गुप्त शासक के दक्षिणापंथ में स्थित बारह राज्यों पर धर्म विजय की? किस गुप्त शासक ने की थी दोस्तों? ये किसके की थी दोस्तों? चलिए इसका आंसर देते हैं इसका, अपन इस, इसका आंसर है ऑप्शन नंबर बी समुद्रगुप्त। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर बाईस, जियो और जीने दो किसने कहा था दोस्तों? बताएंगे, इसका आंसर देंगे दोस्तों। इसका आंसर है ऑप्शन नंबर ए महावीर स्वामी ने कहा था जियो और जीने दो। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन है अपना क्वेश्चन नंबर तेईस, अटाला मस्जिद कहाँ स्थित है दोस्तों? बताएंगे इसका आंसर, कौन से स्थान पर स्थित है? इसका आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए जौनपुर में अटाला मस्जिद स्थित है दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर चौबीस, भक्त तुकाराम कौन से मुगल सम्राट के समकालीन थे? चलिए दोस्तों इसका आंसर देंगे सभी। इसका आंसर है अपना ऑप्शन नंबर सी जहांगीर के मुगल सम्राट के समय में तुकाराम थे समकालीन इनके। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है अपना क्वेश्चन नंबर 25, शिवाजी के अष्टप्रधान का जो सदस्य विदेशी मामलों की देख रख रेख करता था वह कौन था दोस्तों? शिवाजी के अष्टप्रधान में जो सदस्य था वो विदेशी मामलों की देखरेख कौन करता था दोस्तों? तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर डी सुमंत। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 26, किसने मुर्शिदाबाद की स्थापना की तथा उसे ढाका के स्थान पर बंगाल की राजधानी बनाया? बताएंगे दोस्तों इसका आंसर क्या है? तो इसका आंसर है option number A Murshid Quli Jahan Khan ने बनाया था दोस्तों। मुर्शिद कुली जहार खान ने बनाया था दोस्तों इसको अपनी राजधानी। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 27, मराठा साम्राज्य का अंतिम पेशवा कौन हुआ दोस्तों? कौन था बताएंगे? तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर डी बाजीराव द्वितीय मराठा साम्राज्य का अंतिम पेशवा था दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 28, बक्सर के युद्ध सत्रह सौ चौंसठ में अंग्रेजी सेना का नेतृत्व करने वाला कौन था? अंग्रेजी सेना की तरफ से कौन लड़ा था मतलब? चलिए इसका आंसर देंगे दोस्तों अपन। इसका आंसर है option number C Hector Munro. कौन था? Hector Munro. चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 29, चरक संहिता नामक पुस्तक किस विषय से संबंधित है? किससे संबंधित है दोस्तों बताएंगे। लाइक कर दे वीडियो को, सब्सक्राइब कर ले चैनल को, ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ शेयर करें दोस्तों वीडियो को, क्योंकि बहुत ही अच्छे प्रश्न है तो आप जान ही गए होंगे अभी तक। तो इसका आंसर है दोस्तों अपना ऑप्शन नंबर सी चिकित्सा। चरक संहिता नामक पुस्तक किस विषय से संबंधित है? तो वह चिकित्सा संबंधित है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर तीस, संस्कारों की कुल संख्या कितनी है दोस्तों? संस्कारों की कुल संख्या बताएंगे। इसका आंसर है ऑप्शन नंबर सी सोलह है दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 31, वास्को डी गामा कहाँ का रहने वाला था दोस्तों?
जानते हैं क्या आप? जल्दी जल्दी बताइए। इसका आंसर है ऑप्शन नंबर ए, पुर्तगाल का रहने वाला था वास्को डी गामा। चलिए इस अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, मुगल शासक मोहम्मद शाह रंगीला किस संप्रदाय का अनुयायी अनुयायी था दोस्तों? कौन सा संप्रदाय मानता था दोस्तों ये? तो इसका आंसर है अपना option number A, Shivnarayan. Mughal शासक मोहम्मद शाह रंगीला किस संप्रदाय का अनुयायी था? तो शिवनारायण संप्रदाय का अनुयायी था दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं थर्टी थ्री, मुगल बादशाह ने किस नवाब की पदवी प्रदान की? कौन से नवाब की पदवी प्रदान की थी दोस्तों? तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर ए, डुप्ले। क्या है? डुप्ले की पदवी प्रदान की थी। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, किसने मान्य खेत, माल खेत और राष्ट्रकूट राज्य की राजधानी बनाई? बताएंगे दोस्तों। तो इसका आंसर है अपना ऑप्शन नंबर बी, अमोघ वर्ष। क्या है दोस्तों? अमोघ वर्ष ने बनाई थी दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन है थर्टी फाइव क्वेश्चन नंबर, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? सभी जानते हो, अच्छे से पढ़ रहे हो, सभी तैयारी कर रहे हो तो चलिए अगला, इसका आंसर है option number B, W C Banerjee. चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, पुहर कावेरी पट्टनम की स्थापना किसने की? क्या दोस्तों पुहारी कावेरी पट्टनम की स्थापना किसने की थी दोस्तों? बताएंगे इसका आंसर जल्दी से जल्दी कमेंट बॉक्स में आंसर देते चलिए मेरे साथ। इसका आंसर है ऑप्शन नंबर ए, कौरी कौल। क्या है दोस्तों? कौरी कौल ने की थी इसकी स्थापना। चलिए अगला क्वेश्चन है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, निम्नलिखित में से सबसे बाद में क्या हुआ दोस्तों? क्या हुआ था इनमें से बाद में, सबसे बाद में दोस्तों? तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर बी, बंगाल का विभाजन हुआ था सबसे बाद में। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, निम्नलिखित यूरोपीय शक्तियों में किसने शिवाजी को तोहफे प्रदान की थी? यूरोपीय शक्तियों में से किसने शिवाजी को तोहफे प्रदान की थी दोस्तों? बताएंगे इसका आंसर। तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर सी, अंग्रेज ने की थी भैया तोहफे प्रदान। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, दिल्ली के प्रसिद्ध जामा मस्जिद का निर्माण किसने किया था दोस्तों? किसने किया था बताएंगे दोस्तों जामा मस्जिद का निर्माण? तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर बी, शाहजहां ने किया था दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर चालीस, तथाकथित कुशासन के आधार पर किस गवर्नर जनरल ने मैसूर राज्य के प्रशासन को ले लिया था? तथा कथित कुशासन के आधार पर किसने लिया था दोस्तों? बताएंगे इसका आंसर। तो इसका आंसर है option number C, Lord William Bentinck ने ले लिया था दोस्तों। चलिए इसका अगला क्वेश्चन है अपना क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन, निम्नलिखित में से किस सुल्तान ने फलों की गुणवत्ता सुधारने हेतु उपाय किए? फलों की गुणवत्ता सुधारने के लिए कौन से शासक ने सुधार किए थे दोस्तों? तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर अपना देंगे कमेंट बॉक्स में answer, option number B Firoz Tughlaq ने किए थे दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू, नाट्य शास्त्र की रचना किसने की? नाट्य शास्त्र है उसकी रचना कितने किसने की थी दोस्तों? तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर सी, भरत मुनि ने की थी दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री, निम्न में से किसका आक्रमण भारत पर किया गया द्वितीय तुर्क आक्रमण था दोस्तों, दूसरा तुर्क आक्रमण था दोस्तों। तो इसका आंसर देंगे सभी, इसका आंसर है अपना ऑप्शन नंबर, जल्दी देंगे दोस्तों इसका आंसर। तो इसका आंसर है option number B, Mohammad Ghori ने किया था दूसरी बार तुर्क आक्रमण। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 44, निम्नलिखित में से कौन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना अधिवेशन में उपस्थित नहीं थे? गौर कीजिए इस बात पर, ऐसे क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में, उपस्थित नहीं थे, बताएंगे कौन नहीं थे उपस्थित। चलिए इसका आंसर है दोस्तों अपना option number D, Surendra Nath Banerjee प्रथम राष्ट्रीय कांग्रेस का जो अधिवेशन हुआ था उसमें नहीं थे। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं अपन, क्वेश्चन नंबर 45, अपनी शक्ति को समेकित करने के बाद बलबन ने भव्य उपाधि धारण की। शक्ति को समेकित करने के बाद में कौन सी उपाधि धारण की थी बलबन ने दोस्तों? तो इसका आंसर देंगे सभी, इसका आंसर है ऑप्शन नंबर सी, जिल इलाही की उपाधि धारण की थी बलबन ने। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 46, किसने असहयोग आंदोलन के दौरान विदेशी कपड़ों का जलाया जाना जाना एक निष्ठुर बर्बादी बताया था? किस असहयोग आंदोलन के दौरान विदेशी कपड़ों को जलाना जलाया जाना एक निष्ठुर बर्बादी बताया था दोस्तों? बताएंगे इसका आंसर सभी। तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर डी, रविंद्रनाथ टैगोर ने बताया था दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 47, निम्नलिखित में से किसने सुबह आजादी नामक कविता लिखी दोस्तों? बताएंगे इसका आंसर। तो इसका आंसर है दोस्तों option number B, Faiz Ahmad ने लिखी थी दोस्तों दोस्तों ये कविता। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 48, तृतीय कर्नाटक युद्ध एंग्लो फ्रेंच संघर्ष की समाप्ति किस संधि से हुई? तृतीय कर्नाटक युद्ध एंग्लो फ्रेंच संघर्ष की समाप्ति किस संधि से हुई दोस्तों? तो इसका आंसर देंगे दोस्तों, इसका आंसर है ऑप्शन नंबर ए, पेरिस की संधि हो गई, इसके बाद वो कर्नाटक का युद्ध बंद हो गया था दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 49, भारत की आज़ादी के समय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे दोस्तों, जिस समय भारत आज़ाद हुआ? तो उसका आंसर है दोस्तों option number C, G B Kripalani थे दोस्तों, भारत जब आज़ाद हुआ उस समय कांग्रेस के अध्यक्ष। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 50 आ गया अपना, किस प्रदेश में ब्रिटिश के विरुद्ध बिरसा मुंडा का संचालन रहा था? किस प्रदेश के ब्रिटिश विरुद्ध बिरसा मुंडा का संचालन रहा था दोस्तों? तो बताएंगे इसका आंसर। तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर बी, छोटा नागपुर दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, अगला क्वेश्चन है अपना क्वेश्चन नंबर 51, जो चित्रकला के शत्रु हैं मैं उनका शत्रु हूँ, किस मुगल शासक ने कहा था? बताएंगे दोस्तों इसका आंसर सरल है शायद मेरी दृष्टि से, आप बताएंगे कौन कौन आंसर दे रहा है इसका सही। चलिए इसका आंसर है दोस्तों अपना ऑप्शन नंबर बी, जहांगीर ने कहा था जो चित्रकला के शत्रु हैं वो मेरे भी, मैं उनका शत्रु हूँ। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 52, दस्तान ए आमिर हमजा का चित्रांकन किसके द्वारा किया गया था दोस्तों? चलिए आंसर दीजिए इसका। चलिए दोस्तों इसका आंसर है option number A, Abdul Samad ने किया था दोस्तों। किसने किया था? अब्दुल समद ने। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 53, किसने उल्लेख किया कि नंदो ने अपना कोष गंगा की धारा में छिपा रखा था? चलिए दोस्तों इसका आंसर दीजिए सभी।
इसका आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए मा, मामूलनार मामूलनार। क्या है दोस्तों? मामूलनार ने छिपा कर रखा था। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फोर, अस्पृश्यता अपराध अधिनियम कब पारित हुआ दोस्तों? बताएं कब पारित हुआ दोस्तों ये नियम? तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर सी 1955 ईस्वी में हुआ था दोस्तों ये। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 55, परिशिष्ट पर्व जो कि जैन धर्म से संबंधित रचना है के रचयिता कौन हुए दोस्तों? तो इसके रचयिता कौन है दोस्तों? बताएंगे इसका आंसर। इसका आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी हेमचंद्र। कौन थे दोस्तों? हेमचंद्र। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 56, किस वर्ष राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम पहली बार गाया गया था? बताएं दोस्तों किस वर्ष में गाया गया था राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम? बताएंगे। इसका आंसर है ऑप्शन नंबर ए अठारह सौ छियानवे में गाया गया था दोस्तों पहली बार। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 57, बी आर अंबेडकर की पढ़ाई लिखाई में किसने बड़ा सहयोग दिया दोस्तों? बताएंगे इसका आंसर। तो इसका आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए बड़ौदा के महाराज ने दिया था अंबेडकर की पढ़ाई लिखाई में बड़ा सहयोग। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन है अपना क्वेश्चन नंबर 58, बंगाल के किस गवर्नर जनरल के काल में पिट्स इंडिया एक्ट सत्रह सौ चौरासी पारित किया गया था दोस्तों? तो इसका आंसर देंगे सभी दोस्तों जल्दी से जल्दी। तो इसका आंसर है option number A Warren Hasting ने किया था दोस्तों ये नियम एक्ट पारित। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन है अपना क्वेश्चन नंबर 59, खेरवार आदिवासी आंदोलन कब हुआ दोस्तों? खेरवार आदिवासी आंदोलन कब हुआ था दोस्तों? बताएंगे सभी। इसका आंसर है ऑप्शन नंबर कौन सा बताएंगे जल्दी कमेंट बॉक्स में आंसर दें। तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर ए अठारह सौ चौहत्तर ईस्वी में होता दोस्तों खेरवार आदिवासी आंदोलन। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं अपन क्वेश्चन नंबर साठ, किसने ग्रामीण जाटों को एक सैनिक शक्ति के रूप में संगठित किया दोस्तों? एक गांव के जाटों को सैनिक शक्ति के रूप में संगठित किसने किया था दोस्तों? तो इसका आंसर देंगे सभी। तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर सी चूड़ामन चूड़ामणि ने दिया किया था दोस्तों इनको संगठित। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं क्वेश्चन नंबर 61 है अपना, भारत के पहले मजदूर संघ बम्बई बाबई मिल हैंड्स एसोसिएशन 1890 की स्थापना किसने की थी दोस्तों? इस एसोसिएशन की स्थापना किसने की थी दोस्तों? बताएंगे इसका आंसर। तो इसका आंसर है option number A Narayan Meghaji Lokhande ने की थी दोस्तों। Option number A Narayan Meghaji Lokhande ने की थी इसकी स्थापना। चलिए चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं क्वेश्चन नंबर 62, इतिहास के पिता की पदवी सही अर्थों में निम्न में से किससे संबंधित है दोस्तों? इतिहास की जो पदवी है वो सही अर्थों में निम्न में से किससे संबंधित है दोस्तों? तो इसका आंसर देंगे। तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर ए हेरोडोटस है दोस्तों। कौन है इससे संबंधित? हेरोडोटस। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर 63, किस हड़प्पकालीन स्थल से पुजारी की प्रस्तर मूर्ति प्राप्त हुई दोस्तों? चलिए दोस्तों इसका आंसर दीजिए, प्रस्तर मूर्ति प्राप्त हुई थी दोस्तों पुजारी की, बताएंगे। चलिए इसका आंसर है ऑप्शन नंबर ए हड़प्पा। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 64, सिक्कों के अंतिम गुरु कौन थे दोस्तों? सभी जानते हैं, जल्दी बताएं, कमेंट बॉक्स में आंसर दें जल्दी से जल्दी। तो इसका आंसर है दोस्तों option number B Guru Gobind Singh, अंतिम गुरु हुए सिक्कों के। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 65, हल्दी घाटी का युद्ध कब लड़ा गया था दोस्तों? बहुत जल्दी दे रहे हैं आंसर, जल्दी दीजिए। चलिए इसका आंसर है ऑप्शन नंबर बी पंद्रह सौ छिहत्तर ईस्वी में हल्दी घाटी का युद्ध लड़ा गया था। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 66, अठारह सौ सत्तावन में किसने इलाहाबाद को आपातकालीन मुख्यालय बनाया था? आपातकालीन मुख्यालय किसने बनाया था इलाहाबाद को? तो इसका आंसर देंगे दोस्तों सभी। तो इसका आंसर है option number A Lord Canning ने। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 67, बीजापुर का गोल गुंबज किसका मकबरा है दोस्तों? किसका मकबरा है गोल गुंबज? आंसर देंगे इसका सभी जल्दी। तो इसका आंसर है दोस्तों option number B Mohammad Adil Shah. किसका है? मोहम्मद आदिल शाह का है दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 68, कश्मीर का शासक जो कश्मीर का अकबर नाम से जाना जाता है वह कौन है दोस्तों, जिसे कश्मीर का अकबर कहते हैं? आंसर दें सभी इसका। तो इसका आंसर है दोस्तों option number D Zainul Abidin. कौन है दोस्तों? जैनुल आबिदीन है दोस्तों, जिसको कश्मीर का अकबर कहा जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 69, मुगल काल की राजभाषा कौन थी? मुगल काल की राजभाषा कौन थी दोस्तों बताएंगे, कौन थी इनमें से? चलिए इसका आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर डी फारसी मुगल काल की राजभाषा थी दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर सत्तर, गंगे कोंड चोलापुरम क्या है दोस्तों? गंगे कोल्ड चोलापुरम का शिव मंदिर का निर्माण किस समय, किसके समय हुआ था दोस्तों? चलिए बताइए इसका आंसर किसके समय हुआ था? तो इसका आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर बी राजेंद्र प्रथम के समय गंगकोंड चोलापुरम का शिव मंदिर का निर्माण हुआ था दोस्तों। चलिए इसका आंसर हो गया। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं 71 का, हड़प्पा सभ्यता के निवासी थे, कौन थे? हड़प्पा सभ्यता के निवासी कैसे थे दोस्तों बताएंगे? ऑप्शन नंबर बी शहरी निवासी थे दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 72, इनमें से किसे आंध्र भोज भी कहा जाता है? जिन नीचे भोज दिए हुए हैं इनमें से आंध्र भोज किसे कहा जाता है दोस्तों? तो इसका आंसर है अपना option number A Krishnadev Raya, Andhra Bhoj कहा जाता है इसको। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं अपन, क्वेश्चन नंबर 73, लखाबक बस्क के नाम से जाने वाला भारतीय शासक कौन है दोस्तों? लाख बख्श के नाम से जाने वाला, जाना जाने वाला। चलिए दोस्तों इसका आंसर है option number C Qutubuddin Aibak, Qutubuddin Aibak है दोस्तों ये। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 74, किसको किसके शासनकाल में ब्लैक होम दुर्घटना घटित हुई दोस्तों? किसके शासनकाल में ब्लैक होम दुर्घटना घटित हुई दोस्तों? तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर, जल्दी दीजिए कमेंट बॉक्स में, ऑप्शन नंबर सी सिराजुद्दौला के समय हुई थी दोस्तों ये।
ब्लैक होम दुर्घटना। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 75। वर्ष अठारह सौ सत्तर ईस्वी में कलकत्ता में भारतीय सुधार संघ की स्थापना किसने की थी दोस्तों? वर्ष अठारह सौ सत्तर ईस्वी में बताएंगे इसका आंसर। इसका आंसर है दोस्तों option number A, Keshav Chandra Sen ने की थी दोस्तों इसकी स्थापना। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं अपन, क्वेश्चन नंबर 76। निम्न में से कौन फेबियन आंदोलन का प्रस्तावक था दोस्तों? कौन था दोस्तों इसका प्रस्तावक? तो इसका आंसर देते हैं अपन दोस्तों, क्या है इसका आंसर? इसका आंसर है option number A, Annie Besant. चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 77। ऐहोल का लाड़ खां मंदिर किस देवता को समर्पित है? ऐहोल का लाड़ खां मंदिर किस देवता को समर्पित है दोस्तों? तो इसका आंसर दे सभी। तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर, बताएं जल्दी कमेंट बॉक्स में। तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर सी, सूर्य देवता से संबंधित है दोस्तों। वीडियो को लाइक कर दे, शेयर करें दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा, चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि हमारी वीडियो आने वाली वीडियो मिले। चलिए अगला क्वेश्चन है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 78। निम्नलिखित संगठनों में से किसने शुद्धि आंदोलन का समर्थन किया दोस्तों? किसने किया था दोस्तों बताएं? तो इसका आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, आर्य समाज ने किया था दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 79। रामानुज के अनुयायियों को कहा जाता है दोस्तों, रामानुज के अनुयायियों को क्या कहा जाता है दोस्तों? तो इसके अनुयायियों को कहा जाता है दोस्तों ऑप्शन नंबर बी है इसका सही, वैष्णव कहा जाता है दोस्तों। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्वेश्चन है अपना अट्टी अस्सी। कौन कौन से मगर सिंधु सभ्यता के बंदरगाह नगर थे दोस्तों बताएंगे इसका आंसर। तो इसका आंसर है दोस्तों, जल्दी दें इसका आंसर कमेंट बॉक्स में। इसका आंसर लोथल एवं सुल्ला सुल्कागेंडर, अलाउद्दीनो एवं बालाकोट, कुंतासी, इनमें से सभी। तो इनमें से सभी, ये सभी हैं दोस्तों इसका आंसर। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं, ये सभी जो है बंदरगाह हैं, बंदरगाह के नाम। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 81। भारत में सिविल सेवा का सूत्रपात किसने किया था दोस्तों? सिविल सेवा का सूत्रपात किसने किया था दोस्तों? तो इसका आंसर है दोस्तों अपना option number D, Lord Cornwallis ने किया था। इससे पहले ये परीक्षा इंग्लैंड में हुआ करती थी, भारतीय वहां जाकर देते थे। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं, 82 है अगला क्वेश्चन। देवदास उपन्यास के रचनाकार हैं कौन है? कौन है दोस्तों बताएंगे इसका आंसर। तो इसका आंसर है option number B, Sharat Chandra Chattopadhyay, Sharat Chandra Chattopadhyay दोस्तों। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 83। किस सातवाहन नरेश ने ग्राथा सप्तमी नामक महत्वपूर्ण कृति की रचना की थी दोस्तों? ग्राथा सप्तमी नामक महत्वपूर्ण कृति की रचना किसने की थी दोस्तों बताएं इसका आंसर। तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर सी, हॉल ने की थी दोस्तों, हॉल ने। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 84। मुस्लिम लीग की स्थापना का श्रेय किसको जाता है दोस्तों बताएंगे?
इसका श्रेय किसको जाता है? तो इसका श्रेय जाता है सलीमुल्लाह को जाता है दोस्तों। ऑप्शन नंबर सी सलीमुल्लाह को मुस्लिम लीग की स्थापना का श्रेय जाता है दोस्तों। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 85, निम्नलिखित में से कौन सा एक जर्नल अबुल कलाम आजाद द्वारा प्रकाशित है दोस्तों? जर्म जर्नल अबुल कलाम आजाद द्वारा प्रकाशित है दोस्तों, बताएंगे इसका आंसर। तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर ए अल हिलाल है दोस्तों। क्या है? अल हिलाल द्वारा प्रकाशित हुई थी दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 86, यक अस्पा एक घोड़ा वाला सैनिक, दो अस्पा मतलब दो घोड़े वाला सैनिक का प्रारंभ किया, किसने किया था दोस्तों ये प्रारंभ? आंसर देंगे सभी इसको इसका। तो इसका आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर बी जहांगीर ने किया था दोस्तों। एक घोड़े वाला सैनिक, दो घोड़े वाला सैनिक, इनको कहा जाता है यक अस्पा, दो कप्पा। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 87, ऋग्वेद में अघन्य वध योग्य नहीं है शब्द का प्रयोग किसके लिए किया जाता था दोस्तों? बताएंगे किसके लिए किया जाता था? तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर बी गाय के लिए किया जाता था दोस्तों ये शब्द का प्रयोग, अघन्य। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 88, किसके समय में मलिक मोहम्मद जायसी ने पद्मावत की रचना की थी दोस्तों? बताएंगे पद्मावत की रचना किसके, किसके समय की थी दोस्तों? तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर बी शेरशाह के समय की थी दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं तो दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 89, उस स्रोत का नाम बताइए जो प्राचीन भारत के व्यापारिक मार्गों पर मौन है। कौन सा है दोस्तों वो स्रोत, बताएंगे? इसका आंसर है ऑप्शन नंबर बी मिलिंद पन्हो। कौन सा स्रोत है दोस्तों? मिलिंद पन्हो। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 90, नंद वंश के पश्चात मगध पर किस राजवंश ने शासन किया? कौन से राजवंश ने शासन किया दोस्तों? तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर ए मौर्य वंश ने। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं इसके बाद अपन इस अगला क्वेश्चन है 91, भारत से ब्रिटेन की ओर संपत्ति के अपवहन का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था दोस्तों? किसने प्रतिपादित किया था दोस्तों, बताएंगे इसका आंसर। तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर बी दादा भाई नौरोजी ने किया था दोस्तों ये। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, अगला क्वेश्चन है 92, अशोक ने अपने सभी अभिलेखों में एक रूपता से किस प्राकृत का प्रयोग किया था दोस्तों? अशोक ने अपने सभी अभिलेखों में एक रूपता से किस प्राकृत का प्रयोग किया था दोस्तों? तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर सी मागधी। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 93, गुप्त काल की सोने की मुद्रा को कहा जाता है दोस्तों, क्या कहा जाता है गुप्त काल की सोने की मुद्रा को? तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर ए दीनार कहा जाता है दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 94, निम्न में से किस राजवंश के अंतर्गत विजा विजारत का चरमोत्कर्ष हुआ? किसका हुआ दोस्तों? चलिए इसका आंसर देंगे इसका सभी। तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर सी तुगलक के समय हुआ दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, अगला क्वेश्चन है अपना 95, सिख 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 और सिख धर्म का संस्थापक किससे माना जाता है? किसे माना जाता है दोस्तों इनका संस्थापक? तो इसका संस्थापक माना जाता है option number A, Guru Nanak को माना जाता है दोस्तों। कमेंट बॉक्स में आंसर देना है मेरे साथ, जल्द सभी देते चले। चले अगला क्वेश्चन देखते हैं हम, क्वेश्चन नंबर 96, मौर्य उत्तर काल में किसने भारत में हिंद यूनानी राज्य की स्थापना की दोस्तों? बताएंगे। इसका आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए डर्मेटियस। क्या है दोस्तों? डर्मेटियस है दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है अपना 97, किस आंदोलन के दौरान सबसे बड़ा कृषक छापामार युद्ध देखने को मिला दोस्तों? बताएंगे इसका आंसर। तो इसका आंसर है अपना का ऑप्शन नंबर कौन सा देंगे आंसर जल्दी कमेंट बॉक्स में। तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर ए तेलंगाना आंदोलन है दोस्तों। कौन सा आंदोलन? तेलंगाना आंदोलन। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है अपना क्वेश्चन नंबर 98, किस गुप्त शासक को नालंदा विश्वविद्यालय का संस्थापक माना जाता है दोस्तों? किसको माना जाता है दोस्तों? इसका आंसर देंगे सभी। तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर ए कुमार गुप्त प्रथम को माना जाता है दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 99, भारत में खोजा गया सबसे पहला पुराना शहर था। चलिए दोस्तों बताएं कौन सा था पुराना शहर सबसे? तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर ए हड़प्पा सबसे पुराना शहर था दोस्तों। चलिए लास्ट क्वेश्चन देखते हैं आज का, बौद्ध धर्म के त्रिरत्न में शामिल नहीं है, कौन नहीं है त्रिरत्न में शामिल दोस्तों? तो इसका आंसर है आपका ऑप्शन नंबर डी मध्यम वर्ग। बौद्ध धर्म के चरित्र में शामिल नहीं है दोस्तों, तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर डी। चलिए दोस्तों, तो आज का वीडियो यहीं समाप्त होता है हमारा। इस वीडियो को लाइक कीजिए, अधिक से अधिक शेयर कीजिए, साथ ही कमेंट बॉक्स में अपना स्कोर बताएं। इस वीडियो का पीडीएफ फाइल टेलीग्राम से प्राप्त कर सकते हैं आप, इसका लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है दोस्तों। Thank you दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।